नमस्ते, सत श्री अकाल, क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों? बहुत सारा सलाम भी आप सबको। तो आज का काम हमारा शुरू हुआ है किचन में, लेट हो रहे हैं, समझ नहीं आ रही क्या पकाएं। तो हमने जी अपने प्रेशर कुकर में राजमा बॉईल कर लिए और ये फिनिश हो गया यहाँ पे टाइमिंग इसका, तो फिनिश हो गए, खोल दिए, अभी ठंडे हो गए, इनका मसाला बनेगा लेकिन वो वीडियो नहीं बनेगी उसकी, वो जस्ट आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे हमने कुछ छीला है, क्या छीला है, ये क्या चीज़ है? आलू है। यहाँ पे हमने आलू छील के धोए हैं और यहाँ पे कुछ आलू हमने काट लिए हैं। तो अभी आपको बताएंगे इन आलूओं का हम क्या करने वाले हैं। यहाँ जो पोटैटोज़ मैंने काटे थे, छीले थे, उनको मैंने ऐसे एक बाउल में डाल के ऊपर क्लिंग फिल्म लगा के मैंने माइक्रोवेव में कर लिए थे और ऊपर होल करना पड़ता है जिससे कि इनकी जो स्टीम बने वो निकल जाए। और ये हमारे potato स्लाइसेस जो हमने किए थे ये तकरीबन और तकरीबन गल चुके हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इनको अगर हम तोड़ते हैं ना तो ये देखें टूट जाते हैं, इतना गल गए हैं, थोड़ा सा रहते हैं लेकिन बाकी गल चुका है। इतना ही हमें इनको गलाना था। तो ये जी गल चुके हैं। अब इनके नेक्स्ट स्टेप करते हैं, क्या करना है इनका। फ्रेंड्स, रेसिपी तो नहीं दिखानी थी इसकी, लेकिन आपको बता दूं कि मेरे राजमा बन चुके हैं। So I'm going to mash all these potatoes now properly, and my son is helping me <laughs> actually.
You are. Helping, I'm the one mashing.
It's not me, it's me and my son, and he wants the credit.
You and <laughs> I'm the one mashing it.
<laughs> He wants the credit that he is doing it, uh, with me. Well, soon you are going to hear something, uh, between me and my son. Uh, some news will be coming. So this is the start of our being together here on the channel. So जी, ये मेरा बेटा मेरी हेल्प कर रहा है क्योंकि मैं सुबह से इतना काम कर करके थक गई। मैंने इसको बोला मेरा पोटैटोज़ अभी मैश कर दो, तो ये मेरा बेटा मेरे पोटैटोज़ सब मैश कर रहा है जो मैंने अभी काट के आपके सामने दिखाया था कि मैंने इनको माइक्रोवेव में किया है। तो ये ऑलमोस्ट सभी मैश हो चुके हैं एंड, uh, अब इनमें हम आगे क्या स्टेप करना है वो आपको करके बताते हैं। सो, अभी यहाँ ऑयल लिया है दो तीन टेबलस्पून, उसमें ये गार्लिक प्रेस के साथ हम गार्लिक को प्रेस करके उसकी पेस्ट बना के और, अ, उसमें हम ऑयल में डाल रहे हैं और फिर उसको थोड़ा सा पकाएंगे। तो ये जो बाकी हो गया है इसका प्रेस, इसमें से मैं निकालूंगी। तो जी यहाँ ऑयल में जो गार्लिक को मैंने, अ, एकदम प्रेस करके उसका गार्लिक को ग्रेट जैसा हो जाता है वो किया है। तो अभी गार्लिक जब गोल्डन ब्राउन सा हो गया है तो इसमें मैं तीन टेबलस्पून ये जो प्लेन फ्लावर होता है उसके डाले हैं और इनको भी अब हमने साथ इसके पकाना है।
तो अभी हमारा प्लेन फ्लावर जो है इसमें कुक हो चुका है। तो अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स करूँगी, ताकि ये एक जैसे हम अपना हलवा नहीं बनाते हैं तो थोड़ा सा वो थिक हो जाता है, तो इसको वैसा ही बनाना है हमने। तो ये आप देखिए गार्लिक ऑयल, इसमें सॉल्ट, थोड़ी सी मैंने रेड मिर्च भी इसमें डाल दी थी। तो ये हमारा सारा जो है एक हलवे की तरह बन गया है। इसमें अब मैं जो पोटैटोज़ मैंने मैश करके रखे हुए हैं वो मिक्स करके भून रही हूँ। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है सारा, पोटैटोज़ भी, गार्लिक भी, सॉल्ट और रेड पेपर। और स्टोव को मैंने अब बंद कर दिया है। अब इसको वापस मैं उसी पैन में डालूंगी जिसमें ये पहले मैंने बेक करते हुए रखे थे, तो उसमें डाल के नेक्स्ट स्टेप मैं आपको करके दिखाती हूँ। अब इसको मैंने पैन में ट्रांसफ़र कर दिया है और यहाँ नेक्स्ट इसमें क्या इंग्रेडिएंट डालना है वो मैं दिखाती हूँ। ये मैंने वन टेबल स्पून के हिसाब से एक बटर का टुकड़ा ले लिया है, बहुत पतला काटा हुआ है। इसको मैं माइक्रोवेव में मेल्ट करने लगी हूँ। बटर हमारा मेल्ट हो चुका है और मैंने यहाँ पे जो पोटैटोज़ और उसमें प्लेन फ्लावर था उसके ऊपर चार टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च के मैंने डाले हैं। अब इसके ऊपर मैं ये बटर डालने वाली हूँ। अब इसको सबको मिक्स किया जाएगा। अब इस सारे को एक डो की तरह मैंने प्रेस करके और इसमें कहीं पे भी अगर छोटा सा कोई potato ऐसा नज़र आया तो मैंने उनको बाहर निकाल लिया। और अब धनिया चॉप करके मैंने इसके ऊपर धनिया डाला है और इसको भी अब डो की तरह इसमें गूंद देंगे। जैसे आटा मसलते हैं वैसे आटे की तरह इसमें गूंद देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, आप ये जो आलू का डो है इसको आप दो शेप दे सकते हो। या तो आप इसको थोड़ा सा हाथ में लेके ऐसे सीधा रोल रोल करके और सीधा एक ऐसे स्टिक जैसा बना लें, या फिर आप उसको किसी चीज़ से काट के ऐसे राउंड वाली शेप दे दें। तो ऐसे करके आप इनको जब बना लेंगे सबको, तो आप इनको कढ़ाई में डीप फ्राई करना है। तो ये देखिए मैंने डीप फ्राई के लिए अभी डाल दिए हैं।
और ये टूटते नहीं हैं जब आप इनमें डालते हैं, क्योंकि इसमें कॉर्न स्टार्च भी है और प्लेन फ्लावर भी है, तो उससे potato जैसे बंधे हुए हैं, वो टूटेंगे नहीं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये रहा हमारा एंड प्रोडक्ट। ये है नाइस एंड crispy स्टिक्स, बहुत ही यमी और क्रिस्पी हैं। इनकी तो कड़िक कड़िक आप सुन सकते हैं, इतनी देखें ऐसे हैं ये, बहुत ज़्यादा जैसे कुरमुरी सी होती हैं, क्रिस्पी होती हैं। तो आप इनको कोई भी शेप दे सकते हैं। इनको आप potato chips की ऐसे शेप दे दें, आप इनको rings की शेप दे दें, जैसे भी हो। आप बच्चों के लिए इसमें थोड़ी सी मिर्ची डालें या ना डालें, काली मिर्च डालें, नमक डालें और साथ में टमाटो केचप। बच्चे कितने मज़े से, एक छोटे सा बच्चा भी छोटी सी स्टिक को पकड़ेगा, टमाटो केचप में डालेगा और सीधा उनके मुंह में। हम्म, क्या मज़े की बनी है, वाह, इतनी क्रिस्पी जैसे कि potato chips खा रहे हो आप, वो जो पैकेट में मिलते हैं बाज़ार से, इतनी क्रिस्पी बनी है। तो फ्रेंड्स एंजॉय कीजिए ये रेसिपी। इसको फास्ट करने की कोशिश करूँगी कि इतनी लंबी ना रहे वीडियो, तो एंजॉय कीजिए और आप भी इसको कोई भी शेप दे के बना के देखिए और दिखाइए हमें भी कि आपकी कैसे ये रेसिपी की आ, और भी कोई किस्म आप इसकी बना सकते हैं तो बना के दिखाइए। बहुत शुक्रिया साथ बने रहने के लिए। Bye for now.